एप्पल iPhone 12 का सभी फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फोन के बारे में लीक्स और रूमर्स लगातार सामने आ रहे हैं। अब फैंस के लिए नई खुशखबरी सामने आई है। एक रिपोर्ट के मुताबिक एप्पल अपने आने वाले आईफोन 12 को भारत में मैन्युफैक्चर करेगा। आईफोन के इस मेड इन इंडिया मॉडल का प्रोडक्शन बेंगलुरु में होगा। इस फोन का स्वदेशी मॉडल भारत 2021 के मध्य से सेल के लिए उपलब्ध हो सकता है। आईफोन 11 से सस्ता होगा made in India iPhone. iPhone 12 का प्रोडक्शन भारत में होने से इसकी कीमत पर भी काफी असर पड़ेगा। माना जा रहा है कि भारत में बने आईफोन 12 की कीमत पिछले साल लॉन्च हुए आईफोन 12 से कम हो सकती है। अक्टूबर 2020 में शुरू होगा प्रोडक्शन। भारत में आईफोन 12 का प्रोडक्शन अक्टूबर 2020 से शुरू हो जाएगा। कंपनी के नए प्लांट पर 1000 कर्मचारियों ने काम करना शुरू भी कर दिया है। यह एप्पल का भारत में पहला प्लांट नहीं होगा। इससे पहले कंपनी चेन्नई के फॉक्सकॉन प्लांट में आईफोन 11 और आईफोन XR का प्रोडक्शन शुरू कर चुकी है। भारत में 2900 करोड़ रुपए का निवेश। भारत में आईफोन 12 के प्रोडक्शन के लिए कंपनी 2900 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। बिजनेस स्टैंडर्ड ने अपनी एक रिपोर्ट में ये जानकारी दी। भारत में ये फोन बेंगलुरु के नारसापुरा प्लांट मैन्युफैक्चर किया जाएगा। भारत में इस फोन का प्रोडक्शन ताइवान की वेस्टर्न कंपनी करेगी, जो एप्पल के लिए कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है। जानकारी के मुताबिक कंपनी इस प्लांट में दस हजार लोगों को हायर करेगी। कब लॉन्च होगा आईफोन 12? इस बार आईफोन 12 मार्केट में आने में देर लग सकती है। कई रिपोर्ट्स सामने आई थी जिनमें कहा गया था कि आईफोन प्रोडक्शन में देरी की वजह से एप्पल इस साल लॉन्च इवेंट टाल सकता है। अब कंपनी की ओर से खुद कंफर्म किया गया है कि आईफोन 12 सीरीज इस साल देर से आएगी। कुछ समय पहले खबर आई थी कंपनी 8 सितंबर को अपने लॉन्चिंग इवेंट में नया आईफोन 12 लॉन्च कर सकती है। इसके बाद कंपनी ने कंफर्म किया है कि प्रोडक्शन में आ रही दिक्कतों की वजह से ये फोन अब देरी से लॉन्च।